असोसियेशन्स हैं, फिक्की, सी आई आई, एसो चैम, उन सब की तरफ से एक कोशिश करी गई कि उन्होंने बोला कि हमने एप्लिकेशन फाइल करिये कि यह नंबर ना डिस्कलोस किया जाए और हमको सुना जाए उस पर चीफ जस्तिस ने बोला कि नहीं तुमारी एप्लिकेशन रेकॉर्ड पर नहीं है और यह सब लोगों को जब हमने इंटरिम और पास किया था तो यह सब को नोटिस पर डाल दिया था जब 2019 में इंटरिम और पास किया था कि वह यह डीटेल डोनर डीटेल सब डिस्कलोस करने होंगे तो इसलिए उन्हों ने फिर स्टेट बैंक को सुना और स्टेट बैंक ने बोला कि नहीं हमारे पास बांड नंबर्स वगरा सब हैं और हम असानी से यह डेटा दे सकते हैं लेकिन हमने गलत समझ लिया आपके ओर्डर का मतलब हमको लगा कि बांड नंबर नहीं देने हैं वगरा वगरा तो कोट ने बोला कि नहीं हमने आपको बोला था कि सारे डीटेल जितने आपके पास हो इन इलेक्टोरल बांड के बारे में सब आपको डिस्क्लोज करने हैं उसका यह मतलब नहीं था कि आप बांड नंबर नहीं देंगे या और कोई डीटेल नहीं देंगे तो उन्होंने बोला है कि सारे ही डीटेल जो भी उनके पास बारे में हो वो पूरे के पूरे डिस्क्लोज करें और स्टेट बैंक के चेर्मन से बोला है कि वो थर्जडे की शाम तक एफिडेविट कोर्ट में फाइल कर दें कि उन्होंने ये सब disclose कर दिया है और election commission इस सारे bond numbers के साथ सारे bonds के details तुरंत publicly disclose कर दे